अगर आप एक सस्ता होम सिक्योरिटी सिस्टम खरीदने का सोच रहे हैं तो ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। ये है Xiaomi का Mi home security camera 360 और ये 1080p वीडियोस रिकॉर्ड कर सकता है। इसकी कीमत क्या है वो मैंने वीडियो के टाइटल में दिया हुआ है। इस वीडियो में मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और आपको इस प्रोडक्ट के खास फीचर्स के बारे में बताऊँगा, तो देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोगी और ये है Xiaomi का Mi home security camera 360 1080p video record कर सकता है। AI motion detection alert के साथ में आता है। HD high definition videos record कर सकता है। इंफ्रारेड नाइट विजन भी है और टॉक बैक फीचर भी है। यह है इसका बॉक्स पैकिंग, जो स्पेसिफिकेशंस है कुछ हद तक पीछे की तरफ दिया हुआ है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है। अब इस डिवाइस का प्राइस क्या है ये मैंने वीडियो के टाइटल में मेंशन किया हुआ है, साथ में वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है उसमें भी प्राइस मेंशन किया हुआ है। बॉक्स के अंदर आपको ये यूज़र मैनुअल मिलता है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी। ये देखिए क्यूआर कोड भी है जिसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। और इस बॉक्स के अंदर आपको ये छोटा सा डिब्बा मिलता है जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। ये लीजिए, इसे मैं खोल देता हूँ। तो देख सकते हैं इसमें आपको एक अडेप्टर मिलता है, इसके साथ में आपको ये केबल मिलता है और माउंट मिलता है। इसे आप वॉल पे लगा सकते हैं या फिर सीलिंग पर लगा सकते हैं, जहां पर भी आपको ये जो सिक्योरिटी कैमरा है उसे इंस्टॉल करना है। और जो अंतिम कंटेंट है बॉक्स के अंदर वो है ये सिक्योरिटी कैमरा। बहुत ही बढ़िया तरीके से इसकी पैकिंग की गई है। इस प्लास्टिक को मैं फाड़ देता हूँ और ये देखिए अंदर आपको मिलता है ये सिक्योरिटी कैमरा मी कंपनी की तरफ से। तो ये है Mi home security camera 360, इस प्रकार का दिखता है। इसकी जो बॉडी है ये प्लास्टिक की बनी हुई है और नीचे से देख सकते हैं आपको यहाँ पर जो माउंट दिखाया था मैंने आपको, वॉल माउंट या सीलिंग माउंट, उसे आप लगा सकते हैं। और साथ में रबर पैडिंग भी दिया हुआ है। अगर आपको ये जो कैमरा है इसे टेबल पर रखना है तो आप टेबल पर भी रख सकते हैं। ये जो होल्स आप देख रहे हैं पीछे की तरफ, ये स्पीकर आउट वेंट है और आगे कैमरा है। और ये देखिए ये है कैमरा। ये जो काला भाग है इसे ऊपर नीचे मूव कर सकते हैं और ये जो राउंड हेड है ये भी घूमता है। तो काफ़ी कॉम्पैक्ट है, देख सकते हैं, और काफ़ी आकर्षक भी लग रहा है। मी का लोगो है यहाँ पर और अगर आप यहाँ पर ध्यान दें तो रीसेट का बटन दिया हुआ है और यहाँ पर माइक्रो यूएसबी पोर्ट है जिससे ये जो कैमरा है ये एक्टिवेट हो जाएगा, मतलब कि ऑन हो जाएगा। इसमें बिल्ट इन बैटरी नहीं है, इसलिए आपको हमेशा एक डेडिकेटेड पावर सोर्स को अटैच करना पड़ेगा। तो ये जो केबल दिया हुआ था उसे मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। केबल का जो दूसरा भाग है यूएसबी पॉइंट, इसे आप ट्रैवल अडेप्टर में डाल सकते हैं। ये देखिए, जैसे आप इसे ऑन करते हैं तो ये लाइट जल जाता है, मतलब कि ये जो कैमरा है ये ऑन हो गया है।
और जब आप इसे पहली बार ऑन करेंगे तो ये बोलना शुरू कर देता है और इस प्रकार से घूमना शुरू कर देता है। इस Security कैमरा का उपयोग करने के लिए आपको जो मी होम एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड करना पड़ेगा। ये देखिए जो काला भाग है जहाँ पर कैमरा है इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट है जहाँ पर आपको माइक्रो एसडी कार्ड डालना है, उसके बिना ये रिकॉर्डिंग नहीं कर पाएगा। और अगर आप यहाँ पर देखें तो मैंने ये जो एप्लीकेशन है मी होम उसे डाउनलोड कर दिया है और वहाँ पर ऐड डिवाइसेस में जाके सर्च मारिए, ये जो कैमरा है दिख जाएगा और फिर उसे टैप कीजिए और फिर आपका जो वाईफाई है उसके साथ में आपको कनेक्ट करना है फ़ोन के ज़रिए। और बाद में ये जो क्यूआर कोड आपको एप्लीकेशन में दिख रहा है इसे आपको कैमरा के सामने लाना है इस प्रकार से, ताकि ये जो कैमरा है इसे स्कैन कर ले और फिर जो सेटअप है वो कंप्लीट हो गया है और आप अब कैमरा का उपयोग कर सकते हैं। आपको ये बटन प्रेस करना है, ये देखिए यहाँ पर, और उसके बाद में आप ये जो 360 डिग्री Security कैमरा है इसका उपयोग कर सकेंगे। आपके घर में जो वाईफाई है उसके साथ में ये जो कैमरा है कनेक्ट हो जाएगा और ये एप्लीकेशन का उपयोग करके आप कैमरा को कंट्रोल कर पाएंगे। ये देखिए आप कैमरा को 360 डिग्रीज रोटेट कर सकते हैं एप्लीकेशन का उपयोग करके। और ये जो एप्लीकेशन का जो यूसेज है आप कहीं से भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको आपके घर से ही करना है, आप कहीं और से मतलब कि आपके ऑफिस से भी इसका उपयोग कर सकते हैं। सेटिंग्स में बहुत सारे ऑप्शंस हैं, होम मॉनिटरिंग का भी ऑप्शन है, तो सेटिंग्स में जाके आपका जैसा प्रेफरेंसेस है उसके हिसाब से आप सेटअप कर सकते हैं। फर्मवेयर अपडेट आया हुआ है, फिलहाल उसे मैं स्किप करता हूँ। और ये देखिए और भी ऑप्शंस है। कैमरा जो भी देख रहा है आप वो एप्लीकेशन के ज़रिए देख सकते हैं। ये देखिए अब अंधेरे में देखिए इस प्रकार का दिखता है। कैमरा को मैंने टेबल पे रखा हुआ है और देखिए एप्लीकेशन का उपयोग करके मैं किस प्रकार से जो कैमरा है उसे रोटेट कर रहा हूँ। ये देखिए लेफ्ट और राइट और ऊपर और नीचे भी कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से। तो ये जो कैमरा है ये टोटल 360 डिग्रीज एरिया जो है वो कवर कर लेता है। इसमें वॉइस कॉल का भी ऑप्शन है, टू वे कम्युनिकेशन आप कर पाएंगे।
Hello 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 hello.
यहाँ पर एको हो रहा है क्योंकि मैं कैमरा के बाजू में हूँ। मॉनिटरिंग भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है। अगर कैमरा के सामने कुछ एक्टिविटी होती है तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा और ये जो कैमरा है वैसे भी रिकॉर्डिंग करता रहेगा। ये कुछ रिकॉर्डिंग्स हैं 1080p रेजोल्यूशन में और ये जो शॉट आप देख रहे हैं ये अंधेरे में खिंचा हुआ शॉट है, कम्प्लीटली डार्क रूम है। और जैसे ही मैं लाइट ऑन करता हूँ, ये देखिए थोड़ी देर के बाद जो कैमरा है कलर मोड में स्विच हो जाता है। ये देखिए अब ये कलर मोड में आ गया है और अगर मैं लाइट को बंद कर देता हूँ, कंप्लीट अंधेरा है और ये ऑटोमेटिकली इंफ्रारेड नाइट विजन मोड में चले जाता है, ये देखिए। तो ये है Mi home security 360 degrees camera. ये बहुत ही बढ़िया कैमरा है और अफोर्डेबल है और आप इससे आपका जो घर का सिक्योरिटी है उसे थोड़ा सा और इम्प्रूव कर सकते हैं। ये 360 डिग्रीज वीडियोस रिकॉर्ड कर सकता है और इसकी खासियत ये है कि ये एआई मोशन डिटेक्शन के साथ में आता है। अगर आपने जो मॉनिटरिंग सिस्टम है उसे एनेबल कर दिया है और कैमरा के साथ में कुछ भी हरकतें होती हैं तो ये जो कैमरा है आपको अलर्ट कर देगा वाईफाई के ज़रिए। तो ये Security कैमरा आपको कैसा लगा इसके बारे में मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसे भी एनेबल कर दीजिए और देखते रहिए।